अस्सलाम वालेकुम आज हमारी रेसिपी है पोटैटो ट्रायंगल। ये रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें प्लीज़। रमज़ान आ रहे हैं और कुछ यूनिक बनाना है तो ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होने वाली है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। उबले हुए आलू लिए हैं मैंने चार से पाँच, उनको अच्छे से मैश कर लेंगे। आप हाथ से भी इसको मैश कर सकते हैं अच्छे से। और जब अच्छे से आलू मैश हो जाएँ तो इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च और इसमें ऐड किया मैंने आधी चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और अच्छे से इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और जब अच्छे से मसाला हमारा मिक्स हो तो इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन चम्मच मैंने ऐड किया है कॉर्नफ्लावर और आधा कप इसमें ऐड करेंगे ब्रेड क्रम्स। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे। और जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसकी शेप बना लेंगे। हमें इसकी शेप बनानी ट्रायंगल शेप में। बस इसे अच्छे से ऐसे आपने रोल करके और ट्रायंगल की शेप दे देंगे। बहुत ही इजी और सिंपल है, इजीली बन जाएगा ये। बस इस तरह से आपने इसको स्टेप फॉलो करना है और बस एक एक करके इसकी ट्रायंगल शेप कट कर लेंगे। और बस इस तरह से एक एक करके साइज़ शेप्स बना लेंगे। ये देखिए बहुत ही इजी और सिंपल है। और बस बन गया हमारी ट्रायंगल शेप। थोड़ा सा प्रेस कर लें इसे और थोड़ा पतला शेप में लें। सारे बन के तैयार हैं। अब मैंने सवैयाँ ली हैं इसमें और उनको अच्छे से क्रश कर लें। और मैदा लेंगे और उसे पानी में अच्छे से डिज़ोल्व करके उसका पेस्ट बना लेंगे। पहले मैदे में डिप करना है आपने और फिर हमने इसमें एंड में सवैयों से कोटिंग करनी है। इससे और ही क्रिस्पी बनेंगे और यूनिक टेस्ट आएगा बिल्कुल। और ये आप इसको रमज़ान में ज़रूर ट्राई करिएगा इस रेसिपी को। बहुत ही मज़ेदार और सिंपल रेसिपी है। और इसे लो फ्लेम पे इसको फ्राई कर लेंगे। सवैयों से कोट किया गया है तो इसलिए ये जल ना जाए, इसलिए इसको लो फ्लेम पे बार बार चेक करेंगे। इसकी साइड चेंज कर देंगे और अच्छे से इसको पकने देंगे। तीन से चार मिनट लगेंगे इसको पकने में। और इसे चटनी या केचप के साथ सर्व करिएगा। और बस बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी ट्रायंगल हमारे रेडी हैं। इसे ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching.